नमस्कार, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं The News Launcher. संघ, विश्व हिंदू परिषद और भारतीय जनता पार्टी, इन तीनों का पाखंड। 22 जनवरी अयोध्या में एक मेगा इवेंट, और उस मेगा इवेंट के पीछे सनातन, हिंदुत्व, रामानंद संप्रदाय और शंकराचार्य, इन सब के साथ पाखंड का खेल बेनकाब हो गया है। एक बड़ी खबर है, बड़ी खबर ये कि रामलला का पूजा कौन करेगा, उसका कौन उपासक है, प्रथम उपासक कौन है, सबसे पहले पूजा करने का अधिकार किसको है, क्या उसको बुलाया गया है? यह सवाल तब पैदा हुआ जब चार शंकराचार्य देश के सनातन के शीर्ष पुरुष, शीर्षस्थ पदवी, सब के सब अयोध्या से दूरी बनाते दिखे। 22 जनवरी की इस प्लानिंग से, इस इवेंट से दूरी बनाते दिखे। और जब ये दूरी बननी शुरू हुई, शंकराचार्य निश्चलानंद जी सरस्वती, शंकराचार्य Avimukteshwaranand Saraswati, सबने सवाल खड़े किए कि आयोजन सनातन का है, धर्म का है, राम का है या भाजपा का है। तो ये ब्रिगेड जो स्वयं को सनातन का रक्षक कहता है, शंकराचार्यों पर भी हमलावर हो गया, उनके खिलाफ भी प्रोपेगेंडा शुरू हो गया, उन पर सवाल उठने लगे। और एक इंटरव्यू में ram mandir ट्रस्ट के माउथपीस चंपत राय, चंपत राय ने कहा, ये मंदिर राम का जो है ये रामानंद संप्रदाय का है, रामानंद है, सन्यासियों, शैव और शाक्तों का नहीं। ये जो सेंटेंस था, जो वाक्य था, जो कथन था, ये सनातन में सबसे ज्यादा विभेदकारी था। लेकिन चंपत राय के इस बयान के बाद पूरी टोली लग गई कि शंकराचार्य अगर दूर हैं तो रहें, रामानंद संप्रदाय से शंकराचार्य का क्या लेना देना। चलिए बात आगे बढ़ गई। अब सवाल वही आता है, प्रथम उपासक कौन राम का, क्या उसे बुलाया है? तो हम आपको बता दें, राम के प्रथम उपासक को भी ram mandir में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के लिए आमंत्रित नहीं किया गया है।
अब कौन है प्रथम उपासक? सवाल ये है। प्रथम उपासक वाराणसी में यानी काशी में श्रीपीठ पंचगंगा, पंचगंगा घाट श्रीपीठ, ये वही पीठ है जिसे मूल कहते हैं, जहां से मूल स्थान है, मूल पीठ है रामानंद संप्रदाय का। ये वो काशी है जहां पर 15वीं सदी में रामानंद संप्रदाय का जन्म हुआ, उद्भव हुआ। ये कैसे हुआ, इसको जोड़ते हुए आज 22 जनवरी के इवेंट तक आना जरूरी है और फिर आपको समझ में आएगा ये पाखंड क्या है। इतना ही नहीं, उस मूल पीठ के भीतर का क्या भाव है, एक्सक्लूसिव News Launcher पर हम आपको सुनवाएंगे, वो पीड़ा भी हम आपको सुनवाएंगे। पहली बार इस देश में पिछले एक पखवाड़े से जो चल रहा है धर्म के चोले में सियासी ड्रामा, वो चोला उतरेगा आज, क्योंकि इस रामानंद संप्रदाय की मूल पीठ जिसे रामलला की उपासना का पहला हक था, वो मूल पीठ जिसे रामालय ट्रस्ट जब बनाया गया, प्रधानमंत्री ने, इस देश के प्रधानमंत्री ने रामालय ट्रस्ट बनाया, और जब रामालय ट्रस्ट बनाया गया तो उसका प्रमुख संयोजक यानी उस रामालय ट्रस्ट का मुखिया इसी श्रीपीठ के प्रमुख को बनाया गया, और वो प्रमुख रामानंदाचार्य पीठाधीश्वर जगत गुरु राम नरेशाचार्य जी हैं। राम नरेशाचार्य जी को भी आमंत्रित नहीं किया गया है। ram mandir का जब आंदोलन चला तो हर अवसर पर जहां पर भी अगुवाई करनी थी वहां पर राम नरेशाचार्य जी आगे थे। जब 90 के दशक में यह विवाद चरम पर पहुंचा तो उस वक्त के प्रधानमंत्री ने राम नरेशाचार्य जी की अगुवाई में रामालय ट्रस्ट बनाया था। आज वही राम, राम नरेशाचार्य जी जगतगुरु अयोध्या नहीं जा रहे हैं। अयोध्या जाने की जगह जब अयोध्या में एक राजनैतिक उत्सव होगा 2024 के चुनाव को मद्देनजर रखते हुए, तो राजस्थान में एक ram mandir बना है, उस ram mandir में वो उत्सव करेंगे और उस उत्सव में शामिल होंगे उसी रामानंद संप्रदाय के मूल पीठ श्रीपीठ, श्रीपीठ के पीठाधीश्वर।
अभी मैं, मैंने कहा आपको मैं सुनवाऊंगा वो वीडियो, एक्सक्लूसिव वीडियो, जो पीड़ा है उस पीठ की, जो मूल पीठ की पीड़ा है। राम नरेशाचार्य जी कहते हैं, बाकायदा उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा है, उन्होंने इंटरव्यू में कहा है, पंचगंगा घाट पर स्थित श्री मठ ही रामानंदाचार्य संप्रदाय का मुख्य पीठ है। यही मूल गद्दी है जिसे अयोध्या के आयोजकों ने भुला दिया। बनारस में तमाम लोगों को कार्ड मिले, लेकिन मठ को आमंत्रण नहीं आया। अब हमें आमंत्रण का इंतजार भी नहीं है और हम जाएंगे भी नहीं। रामानंदाचार्य पीठ और उनके मठ को आमंत्रण नहीं मिलने से कोई फर्क नहीं पड़ता। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय या मंदिर प्रशासन या सरकारी किसी संस्था के जानबूझकर हमें नहीं बुलाने से मठ या आचार्य के कद पर कोई अंतर नहीं पड़ता है। ये बातें उसी रामानंद संप्रदाय के मूल पीठ के पीठाधीश्वर का कहना है। ये पीड़ा उनकी है। आगे कहते हैं, रामानंदाचार्य पीठ और उनके मठ को आमंत्रण नहीं मिलने से कोई फर्क नहीं पड़ता। श्री राम लला के विराजमान होने की वर्षों की प्रतीक्षा पूरी हुई है, इसकी हमें खुशी है। हम खुद ram mandir की कमेटी के प्रमुख रहे, हमें कोई रामलला के स्थल से दूर नहीं कर सकता। बिना आमंत्रण तो नहीं जाऊंगा, क्योंकि फिर वहां भी उचित सम्मान नहीं मिलेगा। हम राम जी के हैं, हम जीते हैं राम जी के लिए और हर सांस उनकी ही है। मुझे नहीं लगता है कि इस वातावरण में जहां पर लोगों को मूल पीठ स्थान में ध्यान नहीं आ रहा, वहां उम्मीद लगाना बेकार है। हालांकि हमें थोड़ा कष्ट है, लेकिन राम याद आ रहे हैं, यही सुख है। राम के नाम पर बांटना उचित नहीं है। राम सभी के हैं और उनके साथ, उनके साथ सभी को होना चाहिए। राम सभी के हैं, राम के नाम पर बांटना नहीं चाहिए। संदेश भी साफ है। अब बात आती है, हमने कहा था बयान भी सुनवाएंगे। पीड़ा इतनी नहीं है, पीड़ा तो यहां तक है कि उत्तर से दक्षिण तक कितना दान आया है, करोड़ों का दान आया है, सबने दान दिया है। चार साल से मंदिर बन ही रहा है। और ये सवाल जुड़ता है वहीं से जो शंकराचार्य जी ने कहा था कि आधे अधूरे मंदिर का क्यों उद्घाटन, क्यों प्राण प्रतिष्ठा आधे अधूरे मंदिर के भीतर।
तो वही सवाल यहां भी है कि चार साल से मंदिर बन रहा है, करोड़ों रुपए का चंदा आया, सब क्या हुआ आप अब खुद ही सुन लीजिए, ये सुन लीजिए, फिर हम काशी लौटेंगे इसी मठ पर और इस मठ के बारे में और जानकारियां हम आपको देंगे कि ये मठ कितना महत्वपूर्ण है। और यही वो मठ है, इसी मठ के पीठाधीश्वर को हक है जिसे पहले उपासना करनी चाहिए थी रामलला की। और यही वो मठ है जो रामालय ट्रस्ट की अगुवाई किया, यही वो मठ है जो निर्मोही अखाड़े के साथ मिलकर के ram mandir के लिए आखिर तक संघर्ष किया। आप सुनिए, ये उसी श्री पीठ में राम नरेशाचार्य जी के शिष्य।
महाराज जी अपना परिचय दीजिएगा और बताइएगा कि जो अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा समारोह होने वाला है, रामानंदाचार्य जी को आमंत्रित नहीं किया गया है, इस पे क्या आपका कहना है?
हाँ हाँ ना। नाम क्या तो कौन होता अयोध्या बात हमारा अपना है।
परिचय देते हुए।
हाँ अयोध्या भाई सब लोग अपने हैं लोग। हम अयोध्या बाद में जाएंगे, उनके निमंत्रण में नहीं जाएंगे। नहीं निमंत्रण नहीं तो नहीं जाएंगे, और निमंत्रण भी जाते तो नहीं भी जाते, कोई जरूरी नहीं, नहीं है। अयोध्या वासी अपने साथ वही सब काम किया है तो अपने लोग घर के आदमी हैं, हम विरोध कहीं कभी नहीं कर सकते। उस तरह के आदमी ने हमारे सब लोग बराबर है। और साधु वहाँ के अयोध्या वासी हमारे प्रिय से है। हाँ
ram mandir बन रहा है, इस पे आप लोग को क्या मतलब उचित है कि नहीं है, कि प्राण प्रतिष्ठा ही मेन मुद्दा है, क्या है, क्या मतलब कहना चाहेंगे?
आप कब ताकने नहीं गए हैं, प्रतिष्ठा होगा तब जाएंगे दर्शन करें। कभी नहीं गए किस कितना बन रहा है, बना रहा है, एक महीना बन सकता है, लेकिन चार साल लगा दिया, मॉडल बन के रखा हुआ है। पैसा लूटना है, डकैती करना है, का बुलवा रहे हैं हमसे, क्या मॉडल बन के रखा हुआ है सब। अब चार साल हो गया, अब बना रहा है। उत्तर दक्षिण भारत में सबसे पैसा लिया है, सब दौड़ के दिए हैं पैसा, लेबर तक पर दिया, मिस्त्री पर पैसा दिया है। और आनंद है, विभोर है सब लोग। साध हाँ
तो महाराज जी मतलब प्राण प्रतिष्ठा के बाद जाएंगे?
हाँ तो, तो कहाँ पर <laughs> दर्शन क्यों करेंगे? दस के जा जाए, बीस के बाद जाएंगे, जाएंगे जरूर।
जाएंगे।
हाँ तो वो आचार्य कह रहे थे
आ, आप अपना परिचय बता दें।
राम विनय दास।
राम विनय दास।
हाँ, श्री मठ पचंगा घाट।
जी।
ये बयान जो है ये दरअसल राम नरेशाचार्य जी का पक्ष रखा गया है। ये स्वामी राम नरेशाचार्य जी का ही वक्तव्य है जो उनके शिष्य द्वारा रखा गया है। इससे पहले हमने उनका इंटरव्यू आपको बताया। 1988 में जब रामानंदाचार्य की उपाधि मिली राम नरेशाचार्य जी को, वो इस पीठ के, श्री पीठ के प्रमुख बने, जगत गुरु रामानंदाचार्य बने। उस वक्त ही उन्हें इस पूरे आंदोलन का अगुआ बनाया गया था, प्रमुख बनाया गया था राम मंदिर आंदोलन का। वेद और पुराण के मर्मज्ञ हैं, षड दर्शन जो छह दर्शन हैं उन छह दर्शनों के ज्ञाता हैं। पूरा जीवन सनातन के लिए, सनातन की उपासना में, सनातन के प्रसार में गुजार दिया। और इस संप्रदाय, रामानंद संप्रदाय की एक बात जो इस वीडियो में गौर से सुनिएगा, रामानंद जिन्होंने इस संप्रदाय की शुरुआत की, उनके शिष्यों के नाम में दो नाम गौर से सुनिए। उनके एक शिष्य थे कबीर और एक शिष्य थे रविदास, जिन्हें रैदास भी कहते हैं। कबीर पंथी भी हैं और रैदास के भी अनुयायी हैं। और याद करिए रामभद्राचार्य का वो बयान जिसमें रामभद्राचार्य ने कहा, जो राम को नहीं भजते वो नीच हैं और आपत्तिजनक शब्द। जिस संप्रदाय की बात रामभद्राचार्य जो स्वयं को त्रिलोकदर्शी मानते हैं, सर्वज्ञानी मानते हैं, उसी रामानंद, रामानंदाचार्य, रामानंद, रामानंद संप्रदाय, रामानंद संप्रदाय के संस्थापक जिन्होंने उस संप्रदाय का उद्भव किया, प्रारंभ किया, रामानंद ने जिन्हें दो लोगों को दीक्षित किया जो उनके शिष्य थे, उनमें दो, कबीर और रैदास। और कबीर के अनुयायी, कबीर पंथी और रैदास के अनुयायी, क्या उनको अपशब्द नहीं कहा? सवाल यह भी बड़ा महत्वपूर्ण है। और आखिर में सवाल जो खड़ा हुआ श्रीमठ से, बात सिर्फ मंदिर की नहीं है, बात सिर्फ रामलला की नहीं है, बात यहां पर एक सवाल जरूर खड़ा हो जाता है कि क्या सनातन की जो पद्धतियां हैं, जो पूजा पद्धति है, सनातन की जो परंपरा है, जो संस्कार हैं, उन सारे संस्कारों को, सारी परंपराओं को तिलांजलि दे करके सिर्फ राजनैतिक लक्ष्य साधने के लिए 22 तारीख को अयोध्या में इस महा आयोजन को आयोजित किया जा रहा है। इसी सवाल के साथ फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन देखते रहिएगा News Launcher. नमस्कार।